Afghanistan के Kabul Airport के बाहर हुए हमले में अब तक 170 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। इस हमले के 48 घंटे के भीतर ही हमले की ज़िम्मेदारी लेने वाले Islamic State of Khorasan Province यानी कि ISKP पर अमेरिका ने ड्रोन से हमला किया है। एपी यानी एसोसिएट प्रेस के मुताबिक इस्लामिक स्टेट समूह का एक सदस्य मारा गया है। अमेरिका ने कहा है कि इस हमले में निशाना सही रहा और किसी नागरिक की जान नहीं गई। इस अभियान में Nangarhar प्रांत में इस्लामिक स्टेट खुरासान समूह के साजिशकर्ता को निशाना बनाया गया था। धमाके के बाद Afghanistan में अमेरिका का पहला ड्रोन हमला है। सेंट्रल कमांड के कैप्टन बिल अर्बन ने कहा, Afghanistan के Nangarhar प्रांत में एक मानव रहित हवाई हमला किया गया। शुरुआती संकेत बता रहे हैं कि हमने अपने लक्ष्य को मार दिया है। हमें पता चला है कि आम नागरिकों को कोई नुकसान नहीं हुआ है। समाचार एजेंसी रॉयटर्स से एक अमेरिकी सैन्य अधिकारी ने कहा कि यह हमला IS के एक सदस्य को निशाना बनाकर किया गया था। उन्होंने बताया कि इस हमले को मध्य पूर्व से रीपर ड्रोन से अंजाम दिया गया है। उन्होंने कहा कि एक अन्य IS सदस्य के साथ वो सदस्य एक कार में था जब उसे निशाना बनाया गया और इस हमले में दोनों लोग मारे गए हैं। वहीं अमेरिकी अधिकारियों ने अमेरिकी नागरिकों को नई चेतावनी जारी करते हुए कहा कि संभावित हमलों के मद्देनजर वे एयरपोर्ट के दरवाजों से दूर रहें। Kabul Airport के बाहर गुरुवार 26 अगस्त को हुए बर्बर हमले की ज़िम्मेदारी Islamic State of Khorasan Province ने ली थी। इसे ISIS-K, IS-K जैसे नाम से भी जाना जाता है। हमले के बाद ISKP ने बाकायदा स्टेटमेंट जारी किया था। उसके मुताबिक तालिबानी लड़ाके इस हमले का निशाना नहीं थे। आतंकी अमेरिकी सैनिकों और उनके अफगान सहयोगियों को नुकसान पहुँचाने के इरादे से आए थे। स्टेटमेंट के साथ आत्मघाती हमलावर की तस्वीर भी जारी की गई है। उसका नाम अब्दुल रहमान अल लोगारी बताया गया है। Kabul Airport पर हुए हमले के बाद अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अपने बयान में कहा था कि इस हमले में शामिल किसी भी आतंकी को नहीं बख्शा जाएगा और सभी को ढूंढ ढूंढ कर मारा जाएगा। अमेरिका ने साफ़ कहा कि आईएसआईएस के आतंकी जीतेंगे नहीं। बाइडेन ने अमेरिकी मिलिट्री कमांडरों से कहा था कि वह हमले के लिए जिम्मेदार आईएसआईएस खुरासान को सबक सिखाने की रणनीति तैयार करें, उसके नेतृत्व और अहम ठिकानों पर कार्रवाई का ऑपरेशनल प्लान बनाएँ। बाइडेन ने कहा था कि इसके लिए अमेरिकी सेना को जिस भी चीज की जरूरत होगी, चाहे वो अतिरिक्त सैनिक हों या किसी और तरह की मदद, उन्हें दी जाएगी। इस हमले में अमेरिका के तेरह सैनिक मारे गए, जिनमें से बारह मरीन्स थे। ISKP यानी इस्लामिक स्टेट खुरासान प्रांत, ये आतंकी संगठन Afghanistan के अलावा पाकिस्तान में भी अपना दबदबा रखता है। इस संगठन का मानना है कि तालिबान ने समझौते और बातचीत की राह चुनकर गलत किया है।
ISKP कजाकिस्तान से लेकर किर्गिस्तान तक और उज्बेकिस्तान से लेकर तुर्कमेनिस्तान तक इस्लामिक स्टेट की हुकूमत कायम करना चाहता है। यही नहीं, इस संगठन के प्लान में आधा चीन, पाकिस्तान और भारत के उत्तरी राज्य भी शामिल हैं। ISKP के चीफ का नाम है असलम फारूकी, जो पाकिस्तान का रहने वाला है। ऐसा माना जाता है कि इस आतंकी संगठन के लिंक कहीं ना कहीं पाकिस्तान से भी जुड़े हुए हैं। आपके लिए खबर लिखी है हमारे साथी वरुण ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।